एक गाव में एक गरीब लकड हारा रहता था वह रोट सुबर जंगलों में जाके लकडी काटके अपना और अपने परिवार का गुजर बसर करता था पर वह इन सब से अपने परिवार के दो वक्त का खाना भी नहीं दे पा रहा था एक दिन वह परिशान होके जंगल में एक पेड के पास बैठा था और सोच रहा था कि उसे वह रोज रोज अपने परिवार को भूक कैसे रहने दे और वह करे भी तो क्या करे बस यही सोचते सोचते लकड हारे को नीद आ गई और वह सो गया तभी वह एक सपना देखता है कि वह जिस पेड के नीचे आराम कर रहा है उसी पेड के नीचे एक सोने से भरा मिट्टी का घड़ा था तभी उसकी आँख खुलती है और वह सोचता है वो केबल सपना था पर जब वही पेड़ देखता है तो वह सोचता है क्यों ना खोद के देखा जाए उसने जब खोदा तो वह उसी पेड़ के नीचे खजाना था फिर वह उस खजाने को लेके अपने घर जाके खुशी खुशी अपने परिवार के साथ रहने लगा